ये तिकोनी पापड़ी मैंने बनाया है। तो ये पापड़ी बहुत ही खस्ता, क्रिस्पी और बहुत ही कुरकुरा बना हुआ है। और इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि मैंने इसको गेहूँ के आटे से बनाया है। तो इसके लिए मैंने एक परात ले लिया है और एक मीडियम साइज़ की मैंने कटोरी ले ली है। तो इस कटोरी से भर के मैं दो कटोरी गेहूँ का आटा ले रही हूँ। आप चाहें तो एक कटोरी गेहूँ का आटा और एक कटोरी मैदा भी ले सकते हैं, पर मैंने दो कटोरी गेहूँ का ही आटा लिया है। और इसमें मैं दो चम्मच ये बारीक वाली सूजी है, इसे डाल रही हूँ। सूजी से पापड़ी में कुरकुरापन बहुत अच्छा आता है। और ये आधा चम्मच कलौंजी है, इसको हाथों से हल्का सा क्रश कर लूँगी और इसे डाल दूँगी इसमें। और आधा चम्मच ही मैं इसमें अजवाइन डालूँगी, इसे भी हल्का सा मसल लूँगी और इसमें डाल दूँगी। और आधा चम्मच जीरा डाल दूँगी। और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। और बीच में हल्का सा गड्ढा बना लेंगे और इसमें डालूँगी मैं तीन चम्मच देसी घी। आप इसकी जगह पे रिफाइंड भी डाल सकते हैं। और इनको बहुत अच्छे से मैं इसमें मिक्स कर लूँगी। तो देखिए बहुत अच्छे से ये सब मिक्स हो चुका है। तो अब इसमें मैं डालूँगी आधा चम्मच सफ़ेद तिल। ये ऑप्शनल है, पर इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और हल्का हल्का पानी का छींटा देते हुए इसका एक सख्त डो बना लेंगे। इसका मुलायम डो नहीं बनता है, वरना पापड़ियाँ जो हैं वो बहुत ही फीकी बनती हैं और वो फूलती भी नहीं हैं। देखिए सख्त सा डो बन के तैयार है तो इसको हम 20 मिनट के लिए ढक के छोड़ देंगे। तब तक हम एक घोल बना लेते हैं। तो इसके लिए मैंने एक कटोरी लिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ तीन चम्मच देसी घी और इसमें तीन चम्मच ही मैं गेहूँ का आटा डालूँगी। तो इन सब भी जितने भी मैंने इसमें चीज़ डाले हैं, जैसे कि पापड़ी बनाते समय या इसका घोल बनाते समय, तो इन सब में मैंने गेहूँ का ही आटा लिया है। मैंने मैदा या कॉर्नफ्लोर किसी चीज़ का यूज़ नहीं किया है। तो ये घोल बनके रेडी है और यहाँ थोड़ी थोड़ी सर्दियाँ पड़ रही हैं, इसलिए ये जम जा रहा है क्योंकि ये इसको मैंने देसी घी में घोला है। तो आप इसकी जगह पे रिफाइंड भी डाल सकते हैं। आटा भी हमारा बहुत अच्छे से सेट हो चुका है।
तो इक्वल साइज़ में हम इसके तीन टुकड़े कर लेंगे। दो रख दे रही हूँ मैं और एक जो है इसको थोड़ा सा हाथों से ऐसे मसल के चिकना कर लेंगे। आप चाहें तो छोटी छोटी लोई तोड़ के और ऐसे इतनी बड़ी बड़ी लोई लेके और पूड़ी की तरह बेल भी सकते हैं, पर इसमें टाइम बहुत ज़्यादा लग जाता है। तो इसलिए मैं इसका एक रोटी की तरह बड़ा सा बेल लूँगी। जितना मोटा हम रोटी बेलते हैं, ठीक उतना ही इसका थिकनेस रखेंगे और इसको इतना बड़ा बेल लेंगे हम। और ये जो घोल बनाया था, देखिए ये फिर जम गया तो इसको हल्का सा गर्म कर ले रही हूँ मैं। और इसको चारों तरफ़ से इसके ऊपर हम लगा देंगे। साइज़ इसका हम चपाती से बड़ा बेलेंगे। बहुत अच्छे से हम चारों तरफ़ इसको लगा देंगे इस पर और फिर दो चुटकी इस पर आटा हम डस्ट कर देंगे। आटे से क्या होता है कि जब हम पापड़ियों को मोड़ते हैं तो उनके लेयर बहुत अच्छे से खुल जाते हैं। तो ऐसे हल्का हल्का मोड़ते हुए हम गोल गोल करते हुए इसको अच्छे से लपेट लेंगे और हल्का हल्का हाथों से प्रेस करते हुए इसको बराबर कर लेंगे कि कहीं बीच में ज़्यादा मोटा और किनारों पे पतला ना रहे, बराबर हर तरीके से हो जाए और इसके छोटे छोटे साइज़ काट लेंगे। अब एक लोई में ले रही हूँ और इनके लेयर देखिए कितने अच्छे इनके लेयर बने हैं अंदर से। तो इसको हाथों पे लेके और हल्का सा प्रेस करते हुए इनको हम एक पूड़ी की तरह बेल लेंगे। जितना मोटा हम पूड़ी बेलते हैं, उतना ही बड़ा इसको और उतना ही मोटा हम बेलेंगे। बहुत बड़ा भी नहीं बेलेंगे और बहुत छोटा भी नहीं बेलेंगे। बस इस साइज़ का हम बेल लेंगे और इसकी थिकनेस इतनी ही रहेगी। तो इसके ऊपर जो ये घोल है, इसको हल्का हल्का इसके ऊपर हम लगा देंगे। और इसको एक बार हम बीच से ऐसे मोड़ देंगे और इनको भी दबाना बहुत ज़रूरी है तो ऐसे इसको भी दबा दीजिए बीच से और एक बार ऐसे दबा के कोनों को थोड़ा सा प्रेस करते हुए बीच में भी दबा देंगे। तो इस तरीके से बनाते हुए हम सारी पापड़ियाँ बना लेंगे। बस एक लोई को हाथ पे लेना है, प्रेस करते हुए बेल लेंगे और फिर मोड़ के पापड़ी तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने तेल को गरम किया है और ये तेल बहुत ज़्यादा गरम नहीं है, मीडियम गरम है और इस पर सारे एक एक करके सारी पापड़ियों को डाल देंगे और ये सारी पापड़ियाँ भी हम मीडियम फ्लेम पे ही तलेंगे, बहुत हाई फ्लेम पे या बहुत लो फ्लेम पे नहीं तलेंगे।
पर जब इन पापड़ियों को हम तेल में डाल देंगे तो इनको एकदम से हम नहीं पलटेंगे। एक मिनट बाद इनको पलटेंगे और देखिए एक मिनट हो गया है और ये सारे पापड़ियों की लेयर अपने आप ही खुल गई है। खाने में ये बिल्कुल बाज़ार की तरह पापड़ी लगती है। देखिए सारी पापड़ियाँ कितने अच्छे से खुल गई हैं। तो इनको इसी तरीके से उलटते पलटते हम सेक लेंगे। गोल्डन ब्राउन होने तक इनको हम सेक लेंगे। इनको सेकने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता, तीन से चार मिनट में ये सिक जाता है। और जब इस तरीके का गोल्डन ब्राउन हो जाए तो अब इनको हम निकाल लेंगे, इससे ज़्यादा हम इन्हें ब्राउन नहीं करेंगे। तो अब देखिए सारी पापड़ियाँ इसी तरीके से हम तल लेंगे और ये पापड़ी बिल्कुल तैयार है। तो मैंने एक मीडियम साइज़ की कटोरी ली थी और इसी से नाप के मैंने दो कटोरी गेहूँ का आटा लिया था और कितनी सारी पापड़ियाँ बना लिया है मैंने। तो चाय के साथ तो ये बहुत ही अच्छा लगता है खाने में और ये नुकसान भी नहीं देता क्योंकि मैंने इसको गेहूँ के आटे से बनाया है। और देखिए इनकी लेयर को देखिए कितना अच्छा इनके लेयर खुल के आए हैं और एक पापड़ी मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ। तो देखिए कितना अच्छा ये बनके तैयार हुआ है। तो एक बार आप इस तरीके से पापड़ी ज़रूर बनाइए और मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर बताइए। तब तक के लिए शुभ रात्रि।